तो दूर तो आज 8 अप्रैल 2022 और आज भी लेके आया हूं आपके लिए फिर से 11 floriculture and agrotech India limited का कंप्लीट शेयर इंग्लिश और इस कंपनी को बर्खास्त कर वीडियो बनाने के लिए हमें करजई ने कमेंट किया था। सो अगर आप कभी कोई करेंगे तो प्लीज़ नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए ताकि हम आपके लिए भी अलग से वीडियो बना सके। और अगर दोस्तों आप इस कंपनी के बारे में कंप्लीट जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो बिना इसके किए हुए आप इस वीडियो को बिल्कुल अंत तक देखते रहिए। ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। इस वीडियो में तो सबसे पहले इस कंपनी का फंडामेंटल को जाने की बारीकी से हर एक चीज़ को और चार्ट को ऑनलाइन करके मैं आपको बताना चाहूँगी। आपको इस वक्त इस कंपनी में निवेश करना चाहिए कि नहीं। और अगर दोस्तों आप कास्टिंग करने के लिए डिमांड अकाउंट नहीं है तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पे मैंने लिंक दे दिया है जिससे आप रो जैसे बड़े प्लेटफॉर्म में फ्री में अपना ट्रेनिंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन पर दिए गए लिंक को यूज़ करके अगर आपको माई अकाउंट ओपन करते हैं तो जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा आपको सौ रुपये का बोनस मिलेगा ग्रुप की तरफ से, जिसका आप चाहे तो शेयर भी बात कर सकते हैं, चाहे तो उसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो दोस्त तो चलिए शुरू करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इस कंपनी का आपको फंडामेंटल समझाते तो बारीकी से हर एक चीज़ को तो मैं आपको लेके चलता हूँ स्क्रीन इन पे तो मैं आपको लेके आ चुका हूँ स्कैनर इन पे आपको शॉर्टकट मैं बता देता हूँ। ये कंपनी जो है सॉरी ये कंपनी फ्लावर्स का जो डील करता है वो सप्लाई करता है। ठीक है, इस कंपनी का टोटल मार्केट कैप आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सौ ग्यारह शून्य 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 का है मार्केट कैप इस कंपनी का। इस वक्त का शेयर प्राइस पचपन रुपये क्रॉस कर चुका है। अभी इसका share price of all time high पे चल रहा है। ठीक है, महंगे वैल्यूएशन में चल रहा है। आपको ध्यान रखना है कंपनी का अगर लोएस्ट प्राइस देखा जाए इस साल में तो लगभग डेढ़ रुपये के आसपास इसका लोएस्ट प्राइस था। दोस्तों यहाँ पे कंपनी का प्राइस इन राशियों में आपको वीडियो के अंत में बताने वाला हूँ। यहाँ पे प्राइसिंग रेशो नहीं हो रहा है। प्राइस इन राज्यों से आपको अंदाजा लग जाएगा कि इस वक्त इस कंपनी का वैल्यूएशन महंगा चल रहा है या फिर सस्ता। बाकी चीजें देख लेते थोड़ा सा आगे बढ़ के यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी का बुक वैल्यू इस वक्त दस रुपये और पचास पैसे के आसपास चलता है। ये कंपनी आपको डिविडेंड नहीं देता है। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड दोस्तों कंपनी नेगेटिव जा चुका है, माइनस में जा चुका है शून्य दशमलव एक चार प्रतिशत। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ध्यान रखना। इस कंपनी में निवेश करने से पहले इस बार इस कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड मैं फिर से बता रहा हूँ, आपको शून्य दशमलव एक चार प्रतिशत माइनस में चल रहा है। वही अगर रिटर्न ऑन इक्विटी देखा जाए तो रिटर्न ऑन इक्विटी भी कंपनी का माइनस पर चल रहा है, लगभग ढाई परसेंट के आसपास। तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखिए, यहाँ पे कम से कम एटलीस्ट एक हज़ार दो सौ तेरह प्रतिशत के आसपास नंबर्स होना चाहिए था प्लस मैं इस कंपनी का कंपनी का फेस में लोग आप देख सकते हैं यहाँ पे दस रुपये का है। इस वक्त इस कंपनी का फेस्टिवल हूँ। अभी थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके और भी इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बता देता हूँ जो आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है इस कंपनी में निवेश करने से पहले। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ एक प्लस पॉइंट आप देख सकते हैं, कंपनी का उधारी भी बिजनेस था, उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट लाया है, अच्छी बात है, एक प्लस पॉइंट है। दूसरा प्लस पॉइंट आप दे सकते हैं कंपनी ऑलमोस्ट फ्री, लेकिन रेफरी देख के आपको टूट नहीं पड़ना है।
सारी चीज़ें अच्छा होना चाहिए। आपको पूरी जानकारी हासिल कर लेना है। ठीक है, स्टॉक ट्रेनिंग पाँच दशमलव दो पाँच टाइम्स इस बुक वैल्यू बुक वैल्यू का नंबर थोड़ा सा बढ़ चुका है। आपको ध्यान रखना है और अगर ओवरऑल पाँच साल देखा जाए तो बीते पाँच सालों के मुकाबले में इस कंपनी का सेल्स ग्रोथ उन्नीस प्रतिशत घट चुका है। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर कंपनी का सेल्स ग्रोथ घट रहा है और शेयर प्राइस बढ़ रहा है तो फिर मैनिपुलेट होने का भी वहाँ पे चांसेस रहते हैं तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। अगर कंपनी को सेल ही नहीं हो रहा है तो कंपनी प्रॉफिट में कैसे आ रहा है, प्रॉफिट में आ रहा है, इसका शेयर प्राइस कैसे बढ़ रहा है। तो ये सारी चीज़ें एक अपने दिमाग में एक सवाल पूछने वाली चीज़ें हैं तो आपको अपने मन में खुद से सवाल पूछना है। ठीक है, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। देख सकते हैं आप या फिर प्रोमोटर्स का होल्डिंग सिर्फ सात दशमलव पाँच प्रतिशत का है। इस कंपनी में सात दशमलव पाँच प्रतिशत का प्रमोटर होल्डिंग में जो पूरा का पूरा पैसा बिल्कुल भी निवेश नहीं करना है, आपको मार्केट लीडर से अच्छे अच्छे शेयर से उस पर आपको पूरा पैसा लगाना है और इस तरह के स्टॉक्स में आपको कम से कम निवेश करना है जिसकी बहुत ज़्यादा होता है। ठीक है, यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी भी आप देखेंगे। बीते तीन सालों के मुकाबले पे रिटर्न ऑन इक्विटी पे एक प्रतिशत माइनस रिटर्न दे चुका है। बीते तीन सालों के मुकाबले में अव्वल थे ईयर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको और भी इस कंपनी के रिलेटेड जानकारी चीज़ें जानकारी दे देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो इस कंपनी का जो इस क्वार्टर में दिसंबर 2021 का क्वार्टर में इसका एक्सपेंस रहा कितना, 12 लाख के आसपास और प्रॉफिट कितना होगा, सॉरी सेल कितना हुआ 28 लाख। ठीक है, यहाँ पे यहाँ पे आप देख सकते हो कंपनी का नेट प्रॉफिट ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर देखेंगे तो शून्य तिरसठ करोड़ करोड़ का है। ठीक है, तो थोड़ा सा और इसको होल्ड डाउन करके आपको बता देता हूँ। Profit before tax, profit before tax में इस क्वार्टर में कंपनी को प्रॉफिट हुआ है पॉइंट उनतीस करोड़ जो कि नेट प्रॉफिट है इस क्वार्टर का। अभी थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको हीरो नियर दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो इस साल में रनिंग ईयर में इस कंपनी का टोटल एक्सपेंस रहा लगभग पॉइंट सत्तर उनहत्तर करोड़। यहाँ पे सेल कितना हुआ पॉइंट छिहत्तर करोड़। तो ऑपरेटिंग ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे देख सकते हैं आप 0.07 करोड़ का है और यहाँ पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स में कंपनी का यहाँ पे पॉइंट अट्ठाईस करोड़ का है और यहाँ पे नेट प्रॉफिट अगर देखेंगे तो मोस्ट इंपोर्टेंट चीज़ दोस्तों, नेट प्रॉफिट में कंपनी माइनस में चल रहा है। ठीक है, बिजनेस हो रहा है, धंधा हो रहा है, लेकिन कंपनी लॉस पर चल रहा है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखना है। शून्य दशमलव शून्य से एक करोड़ कंपनी इस साल पर लॉस पर चल रहा है। इसके पहले साल में 2021 के साल 21 में ये कंपनी शून्य पैंतालीस करोड़ का कंपनी लॉस पर था। और अगर 2020 का देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा 2020 में शून्य तेरह करोड़ कंपनी लॉस पे था। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है। कंपनी का सेल्स भी सब कुछ ठीक ठाक हो रहा है लेकिन कंपनी लॉस में चल रहा है, तो ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। कंपनी में निवेश करने से पहले जरूर ध्यान रखें दोस्तों। तो अभी मैं आपको बैलेंस शीट दिखा देता हूं। इस कंपनी का लाइबिलिटीज आप देख सकते हो, यहाँ पे बाईस बारह करोड़ का लाइबिलिटीज है और यहाँ पे सेम आपको दिखेगा बाईस दशमलव एक दो यहाँ पे करोड़ का एक सेट से। तो ये चीज़ें आपके दिमाग में बढ़ना चाहिए, दिमाग में रहना चाहिए थोड़ा सा। और स्क्रॉल डाउन करके मैं आपको कंपनी का कैश फ्लो देख सकते हैं। यहाँ पे 2021 का कैश फ्लो में यहाँ पे दे सकता हूँ।
शून्य दशमलव शून्य एक, शून्य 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 का कंपनी माइनस पर था। अब अभी इस साल में कंपनी शून्य, चौंतीस करोड़ माइनस में चल रहे कैश लोग तो सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट है। आपको ध्यान रखना है शेयर प्राइस क्यों बढ़ रहा है। आपको भी मन में सवाल होना चाहिए। ये सारी चीज़ें कंपनी जब लॉस में चल रहा है तो कंपनी के पास पैसा नहीं है तो शेयर का कैसे बढ़ रहा है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान दिमाग में होना चाहिए। अगर आप ये सारी चीज़ें दिमाग में नहीं रखेंगे दोस्तों तो आप गलत जगह पैसा निवेश कर देंगे और आपका डॉक्टर ने नुकसान होने वाला है। किसी भी कंपनी में निवेश करने से पहले आप उस कंपनी का फंडामेंटल को ज़रूर समझें। दोस्तों नहीं तो आपको नुकसान नहीं होने वाला है। स्टॉक मार्केट में ऐसा भी होता है शेयर प्राइस में मैनुपुलेट किया जाता है। ऐसा भी होता है जिसके कारण से भी अच्छे अच्छे कंपनी पर फिर वो दूसरा कार्रवाई करना शुरू कर देते हैं। ठीक है तो ये सारी चीज़ें आपके दिमाग में होना चाहिए। तो यहाँ पे अब अभी हम आ चुके हैं। कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न पर यहाँ पर सात दशमलव पाँच प्रतिशत का कंपनी में प्रोमोटर्स का होल्डिंग है और यहाँ पे डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स को देखेंगे तो शून्य दशमलव एक नौ प्रतिशत का इस कंपनी में डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स को होल्डिंग है। कुल मिलाकर उन्नीस दो प्रतिशत से ज़्यादा इसमें पब्लिक का पैसा लग चुका है। तो ये चीज़ें बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओवरऑल अगर दोस्तों इस कंपनी का फंडामेंटल मेरी पॉइंट ऑफ व्यू से मैं बताऊं तो थोड़ा सा रिस्की लगा मुझे मुझे इस वक्त इस कंपनी में बिल्कुल निवेश नहीं करने का कोई मतलब क्लू नहीं दिख रहा है। ठीक है, क्योंकि शेयर प्राइस लगातार ही अपर सर्किट में जा रहा है। तो अगर अपर सर्किट में लगातार जा रहे हैं तो अपर सर्किट में लगातार नीचे भी आ सकता है। तो जल्दी पैसा कमाने के चक्कर में आपका पैसा जल्दी से डूब भी सकता है। ये चीज़ें आप ध्यान रखिए। अभी हम दोस्तों इस कंपनी का चार्ट ऑनलाइन करते हैं, देखते हैं क्या रिजल्ट निकलता है। तो चार बटन में मैक्स टू मैक्स अगर देखेंगे तो इतना मजबूत जेकब दिखा दिया कि आने वाले दिनों में अपने निवेशकों को करोड़पति बनाने वाला है। यहाँ पे 435 प्रतिशत का शानदार रिटर्न शो हो रहा है। ठीक है, मैक्स फाइव ईयर का देख लेते हैं। मैक्स फाइव ईयर के मुताबिक यह कंपनी चार सौ पैंतीस शून्य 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 का है। अगर सॉरी 435 प्रतिशत का प्रॉफिट में है तो लगभग आई थिंक नया कंपनी आप देख सकते हैं। यहाँ पे दस रुपये और पचास पैसे के आसपास लिस्टिंग होता है। 2018 में 10.5 का शहर लगातार ही गिर जाए, कभी ऊपर नहीं जा पाया। एक डेढ़ रुपये में आ चुका था। फाइनली यहाँ पे अगर जनवरी दिसंबर के अंत में और जनवरी के शुरुआत में एक ब्रेकआउट दिया है और यहाँ पे तीन रुपये का सर पाँच सौ पचपन रुपये हो चुका है। मैक्स वन ईयर का चार्टर के मुताबिक यहाँ पे तीन हज़ार चार सौ सड़सठ परसेंट का शानदार रिटर्न दे चुका है। मतलब सिर्फ पाँच हज़ार चार सौ चौवन रुपये इसका खाली रिटर्न ही है तो कितना पैसा रहेगा। इसका शेयर प्राइस एक्चुअल में कितना था, लोगों ने खरीदा था यहाँ पर डेढ़ रुपये के आसपास, डेढ़ रुपये का शेयर प्राइस यहाँ पे पचपन रुपये क्रॉस कर चुका है। मैक्स सिक्स मंथ का चार्ट के मुताबिक लगभग 2000 प्रतिशत का रिटर्न कर चुका है। ये कंपनी नो डाउट अच्छा रिटर्न दिया है, बट इस वक्त इस कंपनी में मेरी पॉइंट ऑफ व्यू से निवेश करने का कोई भी आपको चांस नहीं नजर आ रहा है। यहाँ पे आपको अगर निवेश किया हुआ है तो बिल्कुल यहाँ पे प्रॉफिट बना के एकजुट होने का समय आ चुका है।
ठीक है, मैक्स वन मंथ के चार प्रतिशत के मुताबिक लगभग एक महीने के अंदर अपने निवेशक को दोगुना पैसा दे चुका है, डबल रिटर्न कर चुका है। ठीक है, एक महीने पहले इसका शेयर प्राइस बीस रुपए का था, अब इसका शेयर प्राइस यहाँ पे पचपन रुपए हो चुका है। बहुत ही तेजी से वापस सर्किट में जा रहा है, लेकिन बहुत ही तेजी से नीचे भी आ सकता है। और पेनी स्टॉक्स में, खासकर ऐसे स्टॉक्स में बहुत बार दोस्तों उन्नीस नौ प्रतिशत ऐसा ही होता है कि शेयर प्राइस जब ऊपर जाता है तो अब आप बाय भी कर सकते हो और सेल भी कर सकते हो, लेकिन जब नीचे आना शुरू हो जाता है तो यहाँ पे आप ना तो एग्जिट हो सकते हो ना ही बाइक कर सकते हो। तो एंड ऑफ द डे अगर स्मार्ट इन्वेस्टर के नजरिए से देखेंगे तो यहाँ पे आपको महंगा वैल्यूएशन में बाय करने के कारण अगर नीचे आता है तो आपको यहाँ पे नुकसान हो सकता है। ज़्यादा ठीक है तो ज़्यादा प्रॉफिट भी यहाँ पे नजर आ रहा है आपको, लेकिन ज़्यादा नुकसान भी हो सकता है। तो ये चीज़ें आपको अपने दिमाग में रखना है। इस हफ्ते का चार्ट के मुताबिक यहाँ पे बाईस प्रतिशत के आसपास रिटर्न दे चुका है। एक हफ्ते के अंदर एक हफ्ता पहले इसका शेयर प्राइस पैंतालीस रुपये था, आज पचपन क्रॉस कर चुका है। आज के दिन भी पाँच प्रतिशत का अपर सर्किट दिया है। ये शहर तो आपको हमारी जानकारी कैसा लगा और आपके पॉइंट ऑफ क्यून से इस कंपनी में निवेश करना चाहिए कि नहीं, दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक करना, अपने दोस्तों को शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में एक और ऐसी जानकारी के साथ। हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।